नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, हम बात कर रहे हैं रोज़ सुबह जब आप सोकर उठते हैं तो सबसे पहले अपना घर का मुख्य दरवाज़ा खोलते ही होंगे। अब खोलने के बाद आप ऐसा क्या करें कि घर में माँ लक्ष्मी का प्रवेश हो, ताकि आपके घर में सब कुछ अच्छा होने लगे, धन की बरकत हो, धन आने के मार्ग खुलें, बच्चे आपके सेटल हो जाएं। घर में प्रवेश द्वार बहुत ही महत्व रखता है। अगर घर का प्रवेश द्वार वास्तु के अनुसार नहीं है तो फिर उन घर में रहने वाले लोगों का स्वास्थ्य परेशानी देता है, घर में सुख समृद्धि कम रहती है, या कहें तो घर में वाद विवाद जैसी स्थितियां बनी रहती है। और शास्त्रों में घर के मुख्य दरवाजे को सबसे ज़्यादा मुख्य माना गया है, यानी मेन चीज़ है वो घर का मुख्य दरवाज़ा। बाकी दरवाजे आपके छोटे हों या बड़े हों कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन घर का मुख्य दरवाज़ा और सभी दरवाज़ों से बड़ा खूबसूरत होना चाहिए। इससे क्या होता है, परिवार में शालीनता आती है, समृद्धि आती है और ये जो आपके ग्रह हैं वो भी शुभ हो जाते हैं। हमारे अगर भारतीय परंपरा को माने तो कलश, नारियल, पुष्प, अशोक के पत्ते, केले के पत्तों से सजाने की प्राचीन परंपरा रही है, लेकिन अब लोग नहीं सजाते, उतना टाइम भी नहीं है और लोग कर भी नहीं सकते हैं। कभी-कभी पूजा पर्व में करते हैं, कोई बात नहीं है, जैसे चलता है वैसे चलने दीजिए, लेकिन हम आपको कुछ आसान टिप्स बताएंगे, आप जरूर कीजिएगा। वास्तु कहता है घर का दरवाज़ा भी आपको कई तरह के दोषों से बचा सकता है, क्योंकि जिस घर में आप रहते हैं वहाँ खुशियाँ रहती है, वहीं पर से आप का शरीर भाग्यवर्धक बनता है, मन प्रफुल्लित रहता है और सभी कार्यों में आपको सफलता मिलती है। तो घर को कई तरह से परेशानियों से मुक्ति दिलाने का बहुत बड़ा एक हाथ होता है घर का। घर का मुख्य दरवाज़ा इसमें सबसे अहम रोल अदा करता है। यदि आप अपने घर में होने वाली छोटी-छोटी परेशानियों से जूझ रहे हैं, बच्चे बिगड़ रहे हैं, उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, आपके माता-पिता हैं उनको परेशानियां हैं, घर में वाद विवाद, कलह क्लेश जैसी समस्याएं हैं, तो क्या कीजिएगा ताकि धन भी आता रहे, तमाम चीज़ों से भी छुटकारा मिल जाए। सुबह जब आप सोकर उठते हैं तो सबसे पहले घर के मुख्य दरवाजे जब आप खोलते हैं, एक लोटा जल ले। ज़रूरी नहीं है कि हर बार गंगा जल ही छिड़कें, किसी शुभ दिन में आप गंगा जल जरूर यूज कीजिएगा, पर आम दिनों में तांबे के लोटा का यूज कर सकते हैं। उसमें लोटा में एक लोटा जल भरकर आप रात में ही रख लें तो अच्छा है, सुबह आराम होगा। और फिर उसे दोनों साइड थोड़ा-थोड़ा मुख्य दरवाजे पर छिड़क दें।
चौखट में छिड़कना है। ये तो आपका पहला काम हुआ। दूसरा काम है, सोमवार के दिन आम के पत्तों का बंधनवार लगाइए अपने मुख्य दरवाजे पर और हर सप्ताह चेंज कीजिए। सूखे हुए पत्ते वास्तु दोष लाते हैं, इसलिए ध्यान रखिएगा इन बातों का। इससे आपके घर में सबका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, क्योंकि अभी स्वास्थ्य ही धन है, ये मान के चलिए। और जब स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तो धन खुद ब खुद आएगा। आपकी ये जो धन वाली स्थिति है वो भी ठीक होगी। आप चाहें तो अशोक के पत्तों का भी लगा सकते हैं बंधनवार। तीसरी चीज़ है, जब भी कोई शुभ चीज़ हो, जैसे अभी होली है, इसके बाद रामनवमी है, आप अच्छे अच्छे दिनों में हल्दी से स्वास्तिक बनाइए या कुमकुम से बनाइए मुख्य दरवाज़ा के दोनों साइड। ओम लिखिए हल्दी और चावल का मिक्स करके। इससे क्या होगा, नकारात्मक शक्तियों से बचे रहेंगे, महालक्ष्मी की कृपा आप पर बरसती रहेगी। छोटे छोटे उपाय करके आप बहुत ज़्यादा सुखी रह सकते हैं और जीवन में उन्नति कर सकते हैं। आपको ज़रूर फ़ायदा होगा, आप करके देखें। हम फिर मिलेंगे। हर हर महादेव।